आज हम लोग पढ़ेंगे सांख्यिकी, जो कि है चौदह पॉइंट वन दसवीं क्लास का चैप्टर नंबर चौदह पॉइंट वन सांख्यिकी है, जो कि हम लोग आज पढ़ेंगे, एक्सरसाइज नंबर चौदह पॉइंट वन। तो सबसे पहला क्वेश्चन आज हम लोग हल करेंगे, जो कि पहला क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के एक समूह द्वारा अपने पर्यावरण संचेतना अभियान के अंतर्गत एक है, जिसमें उन्होंने एक मोहल्ले के बीस घरों में लगे हुए पौधे से संबंधित निम्नलिखित आंकड़ों एकत्रित किए गए हैं। प्रति घर का माध्य ज्ञात करना है। जैसे में हम लोग इसका सॉल्यूशन करते हैं, चलिए हल करते हैं। तो पहला क्वेश्चन का हल करेंगे तो जो है पौधों की संख्या दिया है तो इसको लिख लेते हैं, पौधों की संख्या की संख्या उस इसको हम लोग पौधों की संख्या जो पहला रहता है उस डाटा को हम लोग वर्ग बोलते हैं, इसे वर्ग लिख लेते हैं। फिर उसके बाद एक और डाटा दिया हुआ है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है घरों की संख्या, घरों की संख्या, तो घरों की संख्या भी हम लोग लिख लेते हैं, इसको एफ आई से सूचित करते हैं। ये दोनों डाटा जो है दिया हुआ है हम लोग को बुक में, जिसमें दिया है जीरो से टू, टू से फोर और चार से छः, छः से आठ, आठ से दस, दस से बारह और बारह से चौदह, यहाँ तक दिया हुआ है। और घरों की संख्या पहले में दिया है एक, दूसरे में दिया है दो, तीसरे में दिया है एक, चौथे में दिया है पाँच, पाँचवें में दिया है छः, छठे में दिया है दो और सातवें में दिया है तीन। अब हम लोग यहाँ पे निकालते हैं वर्ग चिन्ह। क्या निकालते हैं? वर्ग चिन्ह। वर्ग चिन्ह जिसे हम लोग माध्यमान भी कहते हैं या इसको जो है एक्स आई से डिनोट करते हैं यानी सूचित करते हैं। एक्स आई निकालने के लिए हमारे पास एक फार्मूला होता है जिसे हम लोग एक्स आई निकालते हैं, जिसे हम लोग लिखते हैं वर्ग चिन्ह बराबर होता है आपका उच्च सीमा, उच्च सीमा प्लस निम्न सीमा, सीमा बट्टा दो। तो इसको जो है हम लोग उच्च सीमा और निम्न सीमा, तो उच्च सीमा हमारा है, इसमें देखिए डाटा में दिख रहा है जीरो से जीरो टू यानी टू ओवर जीरो को हम लोग जोड़ देंगे तो टू और जीरो को जोड़ेंगे। उसी तरह इसको भी चार और छः को जो, चार और दो को जोड़ेंगे तो इसको जब जोड़ेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, जब जोड़ेंगे तो दो आएगा और दो बटा दो, दो को काटेंगे तो एक आएगा, यानी पहला का हमारा क्या हो गया वर्ग चिन्ह एक। फिर उसी तरह चार और दो जोड़ेंगे छः और दो से हमेशा भाग देना है तो दो से भाग देंगे छः को तो तीन और छः और चार दस, दस को दो से भाग देंगे पाँच आएगा और आठ छः चौदह, चौदह को भाग देंगे दो से तो सात आएगा। फिर यहाँ पे जो है दस आठ अठारह, अठारह को चार से दो से भाग देंगे तो नौ आएगा। फिर बारह और दस बाईस, बाईस को जब दो से भाग देंगे तो ग्यारह आएगा। और फिर उसी तरह बारह चौदह होगा छब्बीस, छब्बीस को दो से भाग देंगे तेरह आएगा। अब उसके बाद हम लोग क्या निकालते हैं, उसके बाद हम लोग निकालते हैं एफ आई गुणे आपका आएगा एक्स आई। तो एफ आई ये दिया है और एक्स आई यहाँ दिया हुआ है, तो इस दोनों को हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों को गुणा करते हैं। तो एक से एक में गुणा करेंगे आएगा एक, फिर तीन से दो में गुणा करेंगे तीन दूना छः, पाँच से एक में गुणा करेंगे पाँच, फिर सात में पाँच से गुणा करेंगे पैंतीस, और फिर सात में छः में नौ से गुणा करेंगे नौ छः के चौवन, फिर उसी तरह ग्यारह में दो से करेंगे ग्यारह दूना बाईस और तेरह तिया उनतालीस, यानी ये इतना हो गया आपका डाटा। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि इस सभी को हम लोग जोड़ लेते हैं। जिसको हम जोड़ने जा रहे हैं इसको एक चिन्ह इसमें हम यूज करते हैं जिसका नाम है सिग्मा। इस तरह का चिन्ह जो है इसको हम लोग हिंदी सिग्मा से जानते हैं, सिग्मा। इस सिग्मा को जो है हम लोग सिग्मा जो है इसे हम लोग ग्रीक लैंग्वेज में सिग्मा बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिग्मा बोलते हैं ग्रीक लैंग्वेज में। हमारे भाषा में ये हो गया जोड़, ये हमारे भाषा में क्या हुआ, ये हमारे भाषा में हो गया आपका जोड़। इसी तरह यानी योग्य। तो इसको जो है हम लोग यूज करते हैं। तो सिग्मा एफ आई बराबर कितना होगा, इसको टोटल को जोड़ेंगे तो आएगा बीस। उसी तरह इसको भी जोड़ेंगे तो sigma F I into X I बराबर एक सौ बासठ और आ गया एक सौ बासठ। चलिए अब इसको जो है हम लोग माध्य ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग इसको माध्य ज्ञात करेंगे। तो माध्य बराबर हमारा फॉर्मूला होता है, माध्य बराबर फार्मूला जो है यानी इसको हम लोग एक्स बार से डिनोट करते हैं माध्य को। तो माध्य बराबर फार्मूला होता है आपका sigma F I into X I बट्टा सिग्मा एफ आई. ये जो है आपको हमेशा ऊपर में रहेगा और उसके बट्टा में क्या रहेगा, एफ आई। तो इसको जो है हम लोग हल करते हैं। तो इसको हल करेंगे तो कितना है एक सौ बासठ बट्टा आपका बीस। जब इसको हम लोग काटेंगे तो आएगा एट पॉइंट, तब आएगा हमारा एट पॉइंट वन। हम लोग का आंसर आएगा एट पॉइंट वन। इस तरह से हमारा इतना आंसर आया। अब हम इसे लिख सकते हैं, अतः आंकड़ों का अभीष्ट माध्य एट पॉइंट वन पौधे हैं। इसे हम लिख सकते हैं अतः आंकड़ों की अभीष्ट अभीष्ट माध्य माध्य eight point eight point one पौधे हैं हैं। यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।